नमस्कार दोस्तों, teachersin में आपका स्वागत है। आज हम डिस्कस करेंगे खालसा कॉलेज फॉर वुमेन। यहाँ असिस्टेंट प्रोफेसर का वैकेंसी निकला है बहुत सारे सब्जेक्ट में, जैसे कि आप यहाँ देख सकते हो मैंने मेंशन किया है। तो चलिए चलते हैं उसका ऑफिशियल वेबसाइट में और वहाँ जाकर हम इसको डिटेल्स में डिस्कस करते हैं। शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं कि हम यहाँ teaching related studies, competitive exams and jobs के बारे में डिस्कस करते हैं। तो जिन्होंने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है सब्सक्राइब कर लीजिए, फ्यूचर में जो भी नोटिफिकेशन आएगा आपको सबसे पहले मिल जाएगा। तो ये आप देख सकते हो, ये है Khalsa college charitable society Amritsar का ऑफिशियल वेबसाइट। यहाँ देखिए लेफ्ट साइड ऊपर में, मैं इसको थोड़ा सा जूम कर लेता हूँ। यहाँ देखिए राइट साइड ऊपर में यहाँ मेंशन किया गया है latest job and job forms. तो हम लाटेस्ट जॉब के ऊपर हम क्लिक करते हैं। तो यहाँ देखिए नीचे आपको बहुत सारे जॉब का जो पेपर कटआउट आपको देखने के लिए मिल जाएगा। ये है इसका लाटेस्ट पेपर कटआउट, तो हम इसी के ऊपर क्लिक कर लेते हैं। तो ये है इसका नोटिफिकेशन। मैं इसको थोड़ा सा राइट क्लिक करके ओपन कर लेता हूँ। तो यहाँ आप देख सकते हो यह है इसका नोटिफिकेशन। मैं इसको फिर से थोड़ा जूम कर लेता हूँ। हाँ, तो अभी शायद आपको दिखाई दे रहा होगा Khalsa college for women Amritsar. यहाँ देखिए यहाँ मेंशन किया गया है सेकेंड लाइन पे आप देख सकते हो assistant professor, assistant professor in political science. इसमें कितना वैकेंसी है, एक। और ये जो कॉन्ट्रैक्ट होगा ये तीन साल के लिए कॉन्ट्रैक्ट होगा, ठीक है। और यहाँ आप देख सकते हो मेंशन किया गया है। और इसमें आपको जो सैलरी मिलेगा आप यहाँ देख सकते हो, सैलरी आपको मिलेगा पंद्रह हज़ार छः सौ प्लस छः हज़ार ए जी बी के हिसाब से मिलेगा और इक्कीस हज़ार छः सौ करके आपको सैलरी मिलेगा। और इसके लिए एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है, जो गवर्नमेंट का जो पॉलिसी है इसी के हिसाब से इसका एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है। और पीएचडी प्रीफर्ड किया जाता है, ऐसा मैंडेटरी नहीं है मगर ये प्रीफर्ड है, ठीक है। यदि किसी के पास पीएचडी है तो अच्छा है, और बाकी जो भी रिलैक्सेशन मिलता है उसी के हिसाब से ये इसको रिलैक्सेशन मिलेगा। और अप्लाई करने का तरीका क्या है, यहाँ देखिए मेंशन किया गया है, application through registered post be sent to the honorary secretary Khalsa college charitable society Amritsar within fifteen days from the publication. ठीक है, आपको पंद्रह दिन के अंदर इसको भेजना है। ठीक इसी प्रकार कैटेगरी टू में आप यहाँ देख सकते हो, कैटेगरी टू में यहाँ मेंशन किया गया है असिस्टेंट प्रोफेसर इन, यहाँ देखिए मेंशन किया गया है इकोनॉमिक्स में दो, बॉटनी में एक, जूलॉजी में एक, फिजिक्स में एक, एजुकेशन में एक एंड कॉमर्स में एक, ठीक है, ऑन रेगुलर और कॉन्ट्रैक्ट बेसिस। ये सारे के सारे जो सब्जेक्ट में रेगुलर या कॉन्ट्रैक्ट बेसिस में अभी रिक्रूटमेंट चल रहा है। तो qualification as per the UGC and the Punjab government के हिसाब से जो भी होगा, और पीएचडी प्रीफर्ड किया जाता है। और इसको भी अप्लाई करने का तरीका क्या है, पंद्रह दिन के अंदर आपको करना पड़ेगा।
और आपको यदि इसका मीन्स एप्लीकेशन फॉर्म चाहिए तो आपको एक हज़ार रुपया का डीडी बनाना पड़ेगा और ये लेकर आपको सबमिट करना पड़ेगा यूनिवर्सिटी में और वहाँ से आपको इसका एप्लीकेशन फॉर्म मिल जाएगा। और इसको फिलअप करने के बाद आपको इसको स्पीड पोस्ट करना है सेम एड्रेस में, honorary secretary Khalsa college charitable society Amritsar. और यह मेंशन किया है कि आप यहाँ चाहो तो यूनिवर्सिटी के वेबसाइट से डाउनलोड कर सकते हो। एंड जॉब फॉर्म्स, तो आप जब इसी के ऊपर क्लिक करोगे आपको जॉब फॉर्म्स का पेज ओपन होगा। मगर यहाँ आप देखिए, यहाँ आप चाहो तो यहाँ से भी आप डाउनलोड कर सकते हो जो फॉर्म्स है, ठीक है। और जब आप भेजोगे आप इसको हज़ार रुपया का एक चेक बना करके आप यहाँ भेज सकते हो। तो ये है इसका लिंक और हज़ार रुपया देकर आप यहाँ डाउनलोड कर सकते हो। तो इसका जो लिंक है मैं दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में, वहाँ जाकर भी आप इसको डाउनलोड करके भी देख सकते हो। और जिसको भी अप्लाई करना है जितना जल्दी हो सके अप्लाई कर लीजिए। और यदि आपका कुछ भी क्वेरी है, देखिए यहाँ भी नंबर दिया गया है नीचे और यहाँ भी नंबर दिया गया है, आप चाहो तो इनको कॉन्टैक्ट भी कर सकते हो, नहीं तो ऊपर भी नंबर दिया गया है टोल फ्री नंबर, और उसके साथ साथ इसका ईमेल आईडी भी दिया गया है, आप चाहो तो इनको भी कॉन्टैक्ट कर सकते हो। तो ये था इसका डिटेल्स, और जो भी इंटरेस्टेड हो जितना जल्दी हो सके आप यहाँ अप्लाई कर लीजिए। Thank you, all the best.